रीफ और रीफ टोकन का परिचय। रीफ एक लेयर एक ब्लॉकचेन है, ये उनके लिए जो लोगों डेफी, एनएफटी और ब्लॉकचेन गेम में शामिल होना चाहते हैं। डैनको मंचेस्की द्वारा 2019 में स्थापित रीफ का मतलब विश्वसनीय, एक्सटेंसिबल, कुशल और तेज है। यह परियोजना को नए क्रिप्टो यूज़र के साथ साथ मौजूदा डीएफआई उपयोगकर्ताओं के लिए डिज़ाइन किया गया है, जिन्हें कई ब्लॉकचेन में फंड और वॉलेट बनाए रखना मुश्किल लगता है। रीफ का ब्लॉकचेन सबस्ट्रेट के साथ बनाया गया है और स्टेक सर्वसम्मति मैकेनिज्म के नामांकित प्रमाण का उपयोग करता है। यह रीफ को लगभग 17 सेंट की औसत की लागत वाले लेन देन के साथ प्रति सेकंड 460 से अधिक लेन देन को संसाधित करने की अनुमति देता है। इसमें extensible EVM, on chain upgradability, libp2p networking और अत्याधुनिक क्रिप्टोग्राफ भी शामिल हैं। रीफ वेब तीन डेवलपर्स के साथ मिलकर काम करता है और उन्हें स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट अपलोडिंग और परिनियोजन के लिए रीमिक्स और ईवीएम एकीकृत विकास वातावरण जैसे डेवलपर टूल और सुविधाओं का एक सूट प्रदान करता है। रीफस्कैन ब्लॉकचेन एक्सप्लोरर सत्यापनकर्ताओं को तैनात करने, बॉन्ड और नामांकित करने में मदद करने के साथ साथ स्मार्ट अनुबंधों को डीबग करने और नेटवर्क के प्रदर्शन की निगरानी करने में मदद करता है। रीफ कमांड लाइन टूल्स जो डेवलपर्स को स्थानीय वातावरण से एप्लीकेशन को तैनात करने की अनुमति देते हैं। ब्लॉकचेन तक पहुँचने और इंटरैक्ट करने के लिए रीफ वॉलेट। रीफ स्थानीय उपयोगिता टोकन है जो रीफ ब्लॉकचेन को शक्ति प्रदान करता है। रीफ टोकन का उपयोग फीस के लिए एनएफटी की ढलाई, लेन देन को संसाधित करने, डेटा संग्रहित करने, स्टेकिंग के माध्यम से सत्यापनकर्ता नोड्स चलाने और सत्यापनकर्ताओं को नामित करने के लिए किया जाता है। स्थानीय उपयोगिता टोकन के अलावा रीफ एथेरियम पर ERC 20 के रूप में या Binance स्मार्ट चेन पर BEP 20 टोकन के रूप में भी उपलब्ध है। रीफ टोकन धारक अपने ERC 20 या BEP 20 टोकन को रीफ नेटिव टोकन के लिए आसानी से स्वैप कर सकते हैं और इसके विपरीत। हालाँकि रीफ टोकन को कुल आपूर्ति के रूप में नहीं गिना जाना चाहिए क्योंकि वे ट्रांसिएंट टोकन हैं जो तीन अलग अलग रूपों में मौजूद हैं। इसका मतलब है कि वे नष्ट हो जाएँगे क्योंकि अधिक उपयोगकर्ता रीफ के ब्लॉकचेन में परिवर्तित हो जाते हैं और नकदी की अदला बदली की मांग कम हो जाती है। रीफ में अधिकतम टोकन वर्तमान में आपूर्ति में नहीं है। इसके अपस्फीति मॉडल में रीफ की लचीली आपूर्ति को संतुलन में रखने के लिए शुल्क बर्निंग तंत्र शामिल है। इसके अलावा शुल्क के लिए उपयोग किए जाने वाले रीफ टोकन को आपूर्ति से लगातार हटा दिया जाता है। रीफ बर्निंग के आंकड़े रीफ स्कैन वेबसाइट पर देखे जा सकते हैं। अंततः रीफ का उद्देश्य क्रिप्टो निवेश को आसान बनाना, कम शुल्क और तेज लेन देन प्रदान करना और डेफी, एनएफटी और ब्लॉकचेन गेमिंग में प्रवेश की बाधा को तोड़ना है।